तो अब हमने देख लिया था स्क्रीन पे जो हमें Interference के बाद जो पैटर्न मिलता है डार्क और ब्राइट फ्रिंजेस का, वो हमने देखा था एक ब्राइट फ्रिंज फिर एक डार्क फ्रिंज फिर ब्राइट फिर डार्क, हमें इस तरह से मिलता है। लेकिन अब हमने जो पढ़ा था हम उसे और रिफाइन करते हैं और अच्छे से देखते हैं हमें एक्चुअली किस तरह का फ्रिंज मिलता है। तो अभी तक हमने Interference के बाद जो हमें स्क्रीन पे फ्रिंजेस मिलती हैं वो हमने देखी थी। हमने देखा था कि जब लाइट रेज के बीच में किसी पॉइंट में फेज डिफरेंस एक सौ अस्सी डिग्री होता है तो हमें वहाँ पे डार्क फ्रिंज मिलती है, मतलब यहाँ पे पूरा डार्क होता है। और जब फेज डिफरेंस जिस पॉइंट पे जीरो डिग्री होता है वहाँ पर हमें ब्राइट फ्रिंज मिलती है। तो अभी तक हमने देखा था कि फेज डिफरेंस जीरो डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री होता है तो क्या होता है, लेकिन फेज डिफरेंस जीरो डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। अलग अलग पॉइंट पे फेज डिफरेंस और भी कुछ हो सकता है। फेज डिफरेंस की वैल्यू जीरो डिग्री से लेके तीन सौ साठ डिग्री तक कुछ भी हो सकती है। अब यहाँ पर अगर फेज डिफरेंस जीरो है तो यहाँ पर हमें ब्राइट फ्रिंज मिल गई, और यहाँ पर अगर एक सौ अस्सी डिग्री है तो यहाँ पर डार्क फ्रिंज मिल गई। लेकिन कोई ऐसी भी जगह होगी जहाँ पर फेज डिफरेंस नब्बे डिग्री होगा, वहाँ पर क्या होगा? एक्चुअली ऐसी भी जगह है जहाँ पर फेज डिफरेंस नब्बे डिग्री है, पैंतालीस डिग्री है, पंद्रह डिग्री है। मतलब इस पूरे पैटर्न में हर एक फेज डिफरेंस का पॉइंट मौजूद है। मतलब इस पूरे फ्रिंज में ऐसा भी पॉइंट है जहां पर फेज डिफरेंस पैंतालीस डिग्री है, पंद्रह डिग्री है, लेकिन हम उसे इतना डिटेल में नहीं पढ़ रहे हैं। तो इस वजह से जो हमें एक्चुअल फ्रिंजेस मिलती हैं वो ऐसी नहीं होती हैं जिसमें प्योर डार्क और प्योर ब्राइट हो, वो हमें एक फुल पैटर्न में मिलती हैं। मतलब इसमें हर तरह की कलर इंटेंसिटी मौजूद होती है। सबसे बीच में एकदम सेंट्रल ब्राइट होता है, यहाँ पर लाइट इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है, लेकिन फिर वो अचानक कम नहीं होती है कि अचानक डार्क हो गया, वो धीरे धीरे डार्क होना शुरू होती है। और जब फेज डिफरेंस जीरो से बढ़ते हुए पैंतालीस, नब्बे और उसके बाद एक सौ अस्सी पहुंचता है तब वो वहाँ पर डार्क होती है। उसके बाद डार्क होने के बाद फिर वो एक सौ अस्सी से ऊपर जाने लगती है, और इसी तरह जब वापस से तीन सौ साठ डिग्री और जीरो डिग्री पहुंच जाती है तो ये वापस से ब्राइट हो जाता है। तो फेज डिफरेंस की हर वैल्यू हो सकती है, नब्बे डिग्री हो सकती है, पैंतालीस डिग्री हो सकती है। इसीलिए हमें हर तरह की इंटेंसिटी मिलती है और एक इंटेंसिटी दूसरे इंटेंसिटी में धीरे धीरे चेंज होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि स्क्रीन के हर पॉइंट पे सिर्फ जीरो डिग्री या एक सौ अस्सी डिग्री का फेज डिफरेंस हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। फेज डिफरेंस बहुत कुछ हो सकता है, नब्बे डिग्री भी हो सकता है, दो सौ सेवेंटी डिग्रीज भी हो सकता है। इसलिए हर तरह के फेज डिफरेंस की वजह से हमें हर तरह की इंटेंसिटी मिलती है। और यहाँ पर ये डिनोट कर रहा है कि यहाँ पे इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा है और यहाँ पर फेज डिफरेंस जीरो डिग्री है, और यहाँ पर ये डिनोट कर रहा है यहाँ पर फेज डिफरेंस एक सौ अस्सी डिग्री है, और इसीलिए हमें हर तरह का इंटेंसिटी मिलता रहता है।
तो अब हमने देख लिया है कि फ्रिंजेस एक्चुअली में कैसे दिखते हैं। उनमें हर तरह की इंटेंसिटी मौजूद होती है, मतलब मैक्सिमम इंटेंसिटी यहाँ है, उसके बाद अगली मैक्सिमम इंटेंसिटी यहाँ है और अगली मैक्सिमम इंटेंसिटी यहाँ है। और इसी तरह अगर हम मिनिमम इंटेंसिटी की बात करें तो जहाँ पर डार्क लाइन है वहाँ पर सब सबसे कम इंटेंसिटी है, तो यहाँ पर मिनिमम इंटेंसिटी है, उसके बाद यहाँ पर है, उसके बाद यहाँ पर है। तो फ्रिंज विड्थ होता है दो सेम इंटेंसिटी वाले पॉइंट्स के बीच में दूरी। फॉर एग्जाम्पल अगर हम मैक्सिमम इंटेंसिटी वाले पॉइंट्स की बात करें तो मैक्सिमम इंटेंसिटी यहाँ पर है, मतलब इस पॉइंट पे, और दूसरी मैक्सिमम इंटेंसिटी यहाँ पर है। तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो दूरी होगी उसे हम फ्रिंज विड्थ बोलेंगे और उसे हम बीटा से रिप्रेजेंट करेंगे। तो अब अगर हम मिनिमम इंटेंसिटी वाले पॉइंट्स की बात करें तो एक मिनिमम इंटेंसिटी का पॉइंट ये है, अगली मिनिमम इंटेंसिटी का पॉइंट ये है, तो इन दोनों के बीच की दूरी भी फ्रिंज विड्थ या बीटा कहलाएगी और ये दोनों सेम ही होंगी, ये भी बीटा होगा और ये भी बीटा होगा और ये सेम होगा। और इस तरह हम किसी भी दो सेम इंटेंसिटी वाले पॉइंट्स की बात कर सकते हैं। लेकिन हम डार्क या ब्राइट इंटेंसिटी वाले पॉइंट्स की बात इसलिए करते हैं क्योंकि वो हमें दूर से ही दिख जाती है कि यहाँ पे मिनिमम इंटेंसिटी है और यहाँ पे मैक्सिमम इंटेंसिटी है। लेकिन अगर फेज डिफरेंस नब्बे डिग्री होता है तो ना वो मिनिमम होता है ना वो मैक्सिमम होता है, वो बीच में होता है, तो उसे हम आसानी से पहचान नहीं सकते। क्योंकि हम उसे पहचान नहीं सकते, दूसरे को उसको कंपेयर करना मुश्किल है, इसलिए हम सबसे ज़्यादा ब्राइट और सबसे ज़्यादा डार्क वाले पॉइंट्स की बात करते हैं और इसी को हम फ्रिंज विड्थ बोलते हैं। अब फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला है lambda capital D upon small d। अब यहाँ पर लैम्डा है वेवलेंथ उस लाइट का जो हमने यहाँ पर यूज़ की, और कैपिटल डी है लाइट सोर्स और स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस, और स्मॉल डी है दोनों लाइट सोर्सेज के बीच की डिस्टेंस। अब जैसा कि हमने प्रोपोर्शनल वाले रूल को पहले पढ़ा था, उसके अकॉर्डिंग अगर हम वेवलेंथ को बढ़ाते हैं तो इसकी फ्रिंज विड्थ भी बढ़ जाएगी, क्योंकि फिर अगला अगला फेज ज़्यादा ज़्यादा डिस्टेंस चलने के बाद आएगा, मतलब ज़्यादा वेवलेंथ या ज़्यादा पाथ चलने के बाद आएगा, तो इसलिए इसकी फ्रिंज विड्थ भी बढ़ जाएगी। और अगर हम सोर्स और स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस को भी बढ़ाएंगे तो भी फ्रिंज विड्थ बढ़ जाएगी। और लेकिन अगर हम लाइट सोर्सेज के बीच की डिस्टेंस को बढ़ाएंगे तो फ्रिंज विड्थ कम हो जाएगी। अब जैसा कि मैंने पहले बताया था कि Interference और diffraction के फॉर्मूलाज में बहुत सारे एजम्पशंस और अप्रॉक्सीमेशंस किए गए हैं और इनका डेरिवेशन जान के हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए हमें फ्रिंज विड्थ का ये फॉर्मूला याद रखना ही हमारे लिए बेटर होगा। अब फ्रिंज विड्थ के इस फॉर्मूला में हम इस वेवलेंथ को ऐसे याद कर सकते हैं क्यों हम अगर रिकॉल करें तो एक वेवलेंथ चलने के बाद या एक कंप्लीट पाथ चलने के बाद हम उसी सेम फेज पे पहुंच रहे थे, इसीलिए फ्रिंज विड्थ के फॉर्मूला में हमें एक ब्राइट से दूसरे ब्राइट में, मतलब एक फेज डिफरेंस से दूसरे सेम फेज डिफरेंस में पहुंचने के लिए हमें लैम्डा वेवलेंथ चलना पड़ेगा। अब अगर हम देखें कि सोर्स और स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस को हम जैसे जैसे बढ़ाएंगे लाइट रे और फैलेगी और हमें जो फ्रिंज विड्थ है वो और बढ़ी हुई मिलेगी, इसलिए हम इस डिस्टेंस को बढ़ाने पर हमें फ्रिंज विड्थ भी बढ़ी हुई मिलती है।
अब फ्रिंज विड्थ के बारे में बात करने के बाद हम बात करते हैं एंगुलर फ्रिंज विड्थ के बारे में। एंगुलर फ्रिंज विड्थ पता करने के लिए हमें सिर्फ करना बस इतना है कि फ्रिंज विड्थ को इस डिस्टेंस d से डिवाइड कर देना है। मतलब अगर हमें हमें पता है कि फ्रिंज विड्थ है बीटा, तो बीटा को इस डिस्टेंस से डिवाइड करके हमें एंगुलर फ्रिंज विड्थ मिल जाएगी, मतलब बीटा अपॉन डी। अब हमें जैसा पता है पहले से कि beta is equal to lambda capital D by small d. अब अगर हम इसे कैपिटल डी से डिवाइड कर देते हैं तो नीचे भी कैपिटल डी लिखने पर ये दोनों कट जाएंगे और फिर एंगुलर फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला हो जाएगा लैम्डा बाय स्मॉल डी। इस एंगुलर फ्रिंज विड्थ को हम इस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं क्योंकि अगर हमें पता करना होता है कि एंगल कितना है रेडियन में, तो हम क्या करते हैं, इस आर्क को इस रेडियस से डिवाइड कर देते हैं, मतलब आर्क अपॉन रेडियस। तो अब अगर हम इस रेडियस को कितना भी बढ़ाएं इस एंगल पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जैसे जैसे हम रेडियस को बढ़ाएंगे आर्क भी आगे जाके बढ़ता जाएगा और दोनों का रेशियो बराबर रहेगा। इस तरह से हम यहाँ पे भी देख सकते हैं, हम आर्क अपॉन रेडियस करेंगे तो हमें एंगल मिल जाएगा और ये एंगल डिग्रीज में नहीं बल्कि रेडियन में होगा, ये हमें याद रखने वाली बात है। तो अगर फ्रिंज विड्थ को भी हम एंगुलर फ्रिंज विड्थ में बदलना चाहते हैं तो हम यहाँ से यहाँ तक की इस फ्रिंज विड्थ को आर्क मान लेते हैं। तो जैसा कि मैंने पहले बताया था कि Interference में काफ़ी अप्रॉक्सीमेशंस हैं, तो हम इस डिस्टेंस को और इसके इस रेडियस को सेम मान रहे हैं, तो हमें मिल रहा है fringe width divided by distance d, तो हमें बीटा अपॉन डी मिल रहा है। और फाइनली सॉल्व करके हमें एंगुलर फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला मिल रहा है लैम्डा बाय डी। तो हम फिर से देख रहे हैं कि एंगुलर फ्रिंज विड्थ इस डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करती है, क्योंकि अगर हम इस डिस्टेंस को भी बढ़ा दे रहे हैं तो ऊपर ये बीटा जो फ्रिंज विड्थ है वो भी बढ़ रहा है उसी रेशियो में, और एंगुलर फ्रिंज विड्थ जो दोनों का रेशियो है वो बराबर रह रहा है। इसलिए एंगुलर फ्रिंज विड्थ फाइनली इस डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता है, वो डिपेंड करता है सिर्फ लाइट की वेवलेंथ पे और दोनों लाइट सोर्सेज के बीच के डिस्टेंस पर। तो यहाँ पर हमने ये सीख लिया, अगर दोनों लाइट रेस के बीच में फेज डिफरेंस जीरो डिग्री होता है तो उनके बीच के एम्पलीट्यूड्स एक दूसरे का सपोर्ट करके ऐड हो जाते हैं और हमें रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड उस डबल मिल जाता है। और अगर उनके बीच का फेज डिफरेंस एक सौ अस्सी डिग्री होता है तो दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं और हमें एम्पलीट्यूड जीरो मिलता है। लेकिन अगर फेज डिफरेंस जीरो और एक सौ अस्सी की जगह कुछ और हो तो हम क्या करेंगे? तो ऐसे केस में फेज डिफरेंस की किसी भी वैल्यू पर अगर रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड निकालने के लिए हम एक फॉर्मूला याद रखें तो हमारा काम आसान हो जाएगा। ये फॉर्मूला है वेक्टर फॉर्मूला, उसमें है रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड होगा under root a square plus b square plus two a b cos theta. यहाँ पे ए है एक वेव का एम्पलीट्यूड और बी है दूसरे वेव का एम्पलीट्यूड। हमें बी से कंफ्यूज नहीं होना है, बी भी एम्पलीट्यूड ही बता रहा है और ज़्यादातर केस में ए और बी सेम होते हैं क्योंकि दोनों लाइट रेज का एम्पलीट्यूड अक्सर सेम होता है या अप्रोक्सीमेटली सेम ही होता है। और यहाँ थीटा है फेज डिफरेंस।
तो थीटा की उस वैल्यू का कॉस का वैल्यू हमें यहाँ पर पुट करना है और हमें रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड मिल जाएगा। अब एग्जाम्पल के तौर पर हम देखते हैं, अगर दो लाइट रेज के बीच में फेज डिफरेंस जीरो है तो उनके एम्पलीट्यूड आपस में ऐड हो जाएंगे और हमें resultant amplitude A plus A मतलब टू ए मिल जाएगा। और अगर उनके बीच में फेज डिफरेंस एक सौ अस्सी डिग्री है तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे इसलिए हमें जीरो मिल जाएगा। पर अगर फेज डिफरेंस नब्बे डिग्री है तो हमें रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड पता करने के लिए हम इस फॉर्मूला का यूज़ कर सकते हैं। तो इस फॉर्मूले में लिखा हुआ है A square plus B square plus two A B. अब क्योंकि यहाँ पर दोनों लाइट रेज के एम्पलीट्यूड बराबर हैं इसलिए हम दोनों जगह पर ए ए ही पुट कर सकते हैं। तो अब हम इसको सॉल्व करके देखते हैं। हम लिखेंगे under root A square plus B square. अब पहले रे का एम्पलीट्यूड है ए, तो ए स्क्वायर लिख दिया। दूसरे का भी एम्पलीट्यूड ए है तो बी की वैल्यू भी ए है, तो यहाँ पर A square plus two A B मतलब ए इंटू ए। अब ए इंटू ए होता है ए स्क्वायर मतलब two A square cos theta. अब यहाँ पर होगा कॉस नाइन्टी डिग्री। अब इसको सॉल्व करने के लिए हमें यहाँ पर कॉस नाइन्टी की वैल्यू रखनी पड़ेगी। कॉस नाइन्टी की वैल्यू होती है जीरो, तो अब यहाँ पर हम जीरो रखेंगे तो टू ए स्क्वायर ये आपस में जीरो से मल्टीप्लाई होकर ये पूरी वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो ये कट जाएगी। तो under root A square plus A square हो जाएगा under root two A square. Under root two A square को सॉल्व करने के बाद हमें आंसर मिलेगा रूट टू ए, और इस रिजल्ट को हम याद कर सकते हैं। तो जब दो लाइट रेज के बीच में फेज डिफरेंस नाइन्टी डिग्री होता है तो हमें रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड मिलता है अंडर रूट टू ए। अब हम ये रिजल्ट याद कर सकते हैं। जीरो डिग्री के केस में टू ए हो जाता है, वन एटी डिग्री के केस में जीरो हो जाता है और नाइन्टी डिग्री के केस में रूट टू ए हो जाता है। तो एम्पलीट्यूड की बात करने के बाद अब हम इंटेंसिटी की भी बात कर ही लेते हैं, क्योंकि इंटेंसिटी हमें पता है is directly proportional to amplitude का स्क्वायर। मतलब अगर एम्पलीट्यूड डबल हो गया तो इंटेंसिटी फोर टाइम्स हो जाएगी, हमें ये पता है। तो ये हो जाएगा फोर आई। इनिशियल इंटेंसिटी का इंटेंसिटी अब फोर आई हो जाएगा और यहाँ पर इंटेंसिटी जीरो हो जाएगी क्योंकि एम्पलीट्यूड ही खत्म हो गया, तो इंटेंसिटी जीरो हो जाएगी। और इस नाइन्टी डिग्री फेज डिफरेंस के केस में हम अगर इसको रूट टू टाइम्स कर दिए तो एक बार root two multiply by root two, root two into root two होता है टू, तो मतलब इंटेंसिटी डबल हो जाएगी यानी टू टाइम्स हो जाएगी।
तो अब हम देखते हैं कि यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट क्या है। मतलब एक साइंटिस्ट थे यंग्स, उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को कैसे किया था। तो उन्होंने जो दो लाइट सोर्सेज लिए थे वो एक स्लिट के फॉर्म में लिए थे। मतलब हम ऐसे समझ सकते हैं, एक कार्डबोर्ड में दो होल्स कर दिए और उस होल से लाइट पास हो रही है और यहाँ पर पड़ रही है, और उस होल के पीछे भी एक और होल है जिसके पीछे एक लाइट सोर्स है। तो लाइट रे इस सोर्स से निकलने के बाद इस स्लिट में पहुंचती है, यहाँ डिफ्रैक्ट होती है और उसके बाद इन दो स्लिट्स पे पड़ती है। फिर यहाँ से डिफ्रैक्ट होने के बाद जब आगे निकलती है फिर हमें Interference पैटर्न मिलता है। तो उन्होंने इतना कॉम्प्लिकेटेड सेटअप क्यों यूज़ किया, उन्होंने यहाँ पर दो बल्ब्स क्यों नहीं यूज़ किए? ये जानने के लिए हमें रिकॉल करना पड़ेगा जो हमने पहले सीखा। हमें Interference पैटर्न पाने के लिए जो दो लाइट सोर्सेज हैं उनकी फ्रीक्वेंसी एग्जैक्टली सेम होनी चाहिए। अगर हम दो अलग अलग लाइट सोर्सेज या दो अलग अलग बल्ब्स या कोई और लाइट सोर्स ले लेंगे तो उनकी फ्रीक्वेंसी एग्जैक्टली सेम नहीं होगी और इसलिए उनका फेज डिफरेंस बदलता रहेगा हर समय, और हर सेकेंड में वो इतनी बार बदलेगा कि हमें कोई Interference पैटर्न नहीं मिलेगा। तो इसलिए हम दो बल्ब नहीं ले सकते, हमें एक ही लाइट सोर्स लेना है और उसी लाइट सोर्स से दो लाइट सोर्स बनाने हैं। तो हम फिर से एक बार देखते हैं कि यंग्स ने अपने एक्सपेरिमेंट में क्या किया था। उन्होंने पीछे यहाँ पर एक लाइट सोर्स लिया था, उसके बाद यहाँ से लाइट रेज यहाँ पर पड़ती है, उसके बाद यहाँ पे एजेस पे ये डिफ्रैक्ट होती है, उसके बाद इन दोनों स्लिट्स पे पहुंचती है। अब इन स्लिट्स से लाइट रे निकलने के बाद आपस में Interference करती है और हमें पैटर्न मिलता है। ऐसा सेटअप यूज करने का फायदा ये है कि अगर इस लाइट रे की फ्रीक्वेंसी में अगर कोई भी चेंज हुआ किसी भी पर्टिकुलर टाइम पे, तो वही चेंज इस स्लिट पे होगा और वही सेम चेंज इन दोनों स्लिट्स पर भी होगा, क्योंकि ये दोनों एक ही लाइट सोर्स से कनेक्टेड है। तो अगर फ्रीक्वेंसी में कोई चेंज होता भी है तो इनका जो चेंज है वो सेम होगा। तो इन जब चेंज सेम होगा तो डिफरेंस कुछ नहीं आएगा। जिस तरह से फेज चेंज होता रहता था, पर क्योंकि चेंज दोनों में सेम होता था तो फेज डिफरेंस सेम रहता था। इसी तरह अगर दोनों में सेम चेंज होगा तो फाइनली हमें कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा। और यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि हम एक वाइट लाइट यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि वाइट लाइट में जैसा कि हम जानते हैं सेवन कलर्स होते हैं और हर कलर का अपना अलग फ्रीक्वेंसी और अलग वेवलेंथ होता है। तो उस अलग अलग फ्रीक्वेंसी और अलग अलग वेवलेंथ की वजह से हर कलर का लाइट अपना एक अलग फ्रिंज बनाएगा, क्योंकि हमें पता है फ्रिंज विड्थ डिपेंड करता है लाइट की वेवलेंथ पे, जैसा हमने फ्रिंज विड्थ वाले फॉर्मूला में देखा था, यहाँ lambda d by small d आता है, तो ये लाइट की वेवलेंथ पे भी डिपेंड करता है। तो अलग अलग वेवलेंथ होने की वजह से हर कलर की अलग अलग फ्रिंज विड्थ बनेगी और सारी फ्रिंजेस एक दूसरे पर ओवरलैप कर जाएंगी और हमें कोई क्लियर कट डार्क या ब्राइट फ्रिंज नहीं मिलेगी और हमें हम कोई डिस्टिंक्शन नहीं कर पाएंगे।
अब हम Interference के एक आखिरी केस के बारे में बात करते हैं, जिसमें हम दो लाइट सोर्सेज से निकलने वाली दो लाइट रेज में से एक के बीच में हम एक ग्लास स्लैब रख देते हैं। अब ग्लास स्लैब रखने से फर्क ये पड़ेगा कि लाइट रे की स्पीड एयर में और ग्लास स्लैब में अलग अलग होती है। ग्लास स्लैब में लाइट रे की स्पीड कम होती है और एयर में ज़्यादा होती है। एयर में लाइट की स्पीड कितनी टाइम्स ज़्यादा है उस मीडियम के कंपैरिजन में, इसको हम डिनोट करते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से, जिसका फॉर्मूला बहुत सिंपल है। ये है speed of light in air upon speed of light in that medium. इसका मतलब अगर किसी मीडियम में लाइट रे की स्पीड हाफ है एयर के कंपैरिजन में, तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टू हो जाएगा। मान लेते हैं कि एयर में लाइट की स्पीड है टू हंड्रेड और उस मीडियम में हंड्रेड, तो इस केस में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो जाएगा स्पीड इन एयर जो कि है टू हंड्रेड और स्पीड इन that medium जो कि है हंड्रेड। तो इस तरह से हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टू मिल जाएगा। तो एक से ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होने का मतलब है कि लाइट रे की स्पीड उस मीडियम में कम है, तो जितना ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतनी कम लाइट की स्पीड। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होने का मतलब हुआ कि लाइट की स्पीड उस मीडियम में और एयर में बराबर है। जैसे कि हम देख रहे हैं speed in air speed in that medium, अगर दोनों बराबर है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन हो जाएगा। अब अगर हमने मीडियम ऐसा रखा है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन है, मतलब लाइट की स्पीड उस मीडियम में एयर की स्पीड के बिल्कुल सेम है, तब तो इस लाइट रे पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जैसे ये एयर से गुजरती है वैसे इस मीडियम से भी गुजर के यहाँ पर पहुंच जाएगी। लेकिन अगर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन नहीं है तो इस मीडियम में लाइट रे कुछ अलग तरह से बिहेव करेगी और जब यहाँ से वापस निकलेगी तो कुछ अलग फॉर्म में निकलेगी। अगर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन से ज़्यादा है तो लाइट रे इसमें जाने के बाद थोड़ा धीरे ट्रैवल करेगी और यहाँ से निकलने में थोड़ा लेट होगा, तब तक ये लाइट रे थोड़ा आगे पहुंच जाएगी। तो जब ये लाइट रे यहाँ से जाके यहाँ से थोड़ा देर से निकलेगी तो ऐसा लगेगा कि लाइट रे थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करके आई हो। लेकिन पहले ऐसा था कि यहाँ से यहाँ की दूरी और यहाँ से यहाँ की दूरी बराबर थी, लेकिन अब ऐसा नहीं लगेगा। अब ऐसा होगा कि ये दूरी थोड़ी बढ़ गई है। तो जब ये ग्लास स्लैब यहाँ पर नहीं था तो इस पॉइंट पे इन दोनों लाइट रेज का पाथ डिफरेंस जीरो था, लेकिन जब ये ग्लास स्लैब यहाँ पर आया तो लाइट रे को यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ा, इसलिए यहाँ पर इन दोनों का पाथ डिफरेंस जीरो नहीं रह गया, क्योंकि इस लाइट रे की पूरी लेंथ अब थोड़ी बढ़ गई है। तो जहां पर अभी तक पाथ डिफरेंस जीरो था वहां पे अब पाथ डिफरेंस आ जाएगा, और इसे निकालने के लिए हम एक फॉर्मूला याद रखें तो बहुत आसान होगा। ये फॉर्मूला है mu minus one into T. इसमें म्यू है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और टी है इस ग्लास स्लैब की थिकनेस। तो इस फॉर्मूला में गौर करने वाली बात यह है कि इसमें दो चीजें आ रही हैं, इसमें एक आ रहा है म्यू माइनस वन और टी, मतलब इस जगह पर नया पाथ डिफरेंस कितना होगा ये डिपेंड करता है कि इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन से कितना ज़्यादा या कम है, और ये इस पर भी डिपेंड करता है कि इसकी थिकनेस कितनी है, क्योंकि जितनी ज़्यादा थिकनेस उतनी ज़्यादा लाइट को कम स्पीड में ट्रैवल करना पड़ेगा, इसलिए ये थिकनेस पे भी डिपेंड करता है। तो ये जो नया पाथ डिफरेंस यहाँ पर क्रिएट हुआ है वो है mu minus one into T. तो अब अगर हमें पाथ डिफरेंस पता चल गया है तो हम फेज डिफरेंस भी पता कर सकते हैं, क्योंकि हमें कुछ रेशियोज पता है। तो अब अगर हमें फेज डिफरेंस पता करना है तो हमें सिर्फ कंप्लीट एंगल को यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो ये फॉर्मूला हो जाएगा complete angle multiply by path difference upon lambda. इसको हम लिख के देखते हैं। तो फेज डिफरेंस निकालने के लिए हम ये वैल्यूज पुट कर सकते हैं। हमें पता है पाथ डिफरेंस है mu minus one into T divided by full wavelength है लैम्डा, और कंप्लीट एंगल हम ज़्यादातर रेडियन के टर्म्स में रखते हैं तो हम थ्री सिक्सटी डिग्री नहीं लिख के टू पाई लिखेंगे, तो यहाँ पर टू पाई। तो इस तरह से हमारे पास पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला आ जाएगा two pi into mu minus one into T upon lambda. ये जो हमें मिला है इतना सॉल्व करने के बाद, ये है इसका नया फेज डिफरेंस इस पॉइंट पे। तो हमने देखा था क्योंकि यहाँ पर हम लाइट को थोड़ा ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ा इसलिए यहाँ पे पाथ डिफरेंस जीरो नहीं हुआ। तो अब पाथ डिफरेंस जीरो कहाँ पर होगा? अब पाथ डिफरेंस जीरो करने के लिए ये लेंथ जो बड़ी हुई है इसको थोड़ा कम करना पड़ेगा और ये लेंथ जो कम है इसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। इस ये तभी पॉसिबल है जब ये पॉइंट थोड़ा उधर खिसक जाए। तो मतलब अब जो नया पाथ डिफरेंस जीरो का पॉइंट आएगा वो थोड़ा ऊपर खिसक जाएगा। जब यहाँ पर जाने से ये डिस्टेंस थोड़ी कम हो जाएगी यहाँ के लिए और ये डिस्टेंस थोड़ी बढ़ जाएगी। उसके बाद फिर हमें यहाँ पर एक नया पॉइंट मिलेगा जहाँ पर पाथ डिफरेंस जीरो है। तो सेंटर में जो हमें ब्राइट फ्रिंज पहले मिल रही थी वो अब थोड़ी ऊपर खिसक जाएगी, मतलब वो उस डायरेक्शन में खिसकेगी जिस डायरेक्शन में हमने ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का स्लैब रखा है। अब बात आती है कि ये सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज में जो शिफ्टिंग होगी ऊपर की तरफ ये कितने फ्रिंज की होगी, मतलब ये एक फ्रिंज ऊपर शिफ्ट होगा, दो फ्रिंज ऊपर शिफ्ट होगा, तीन फ्रिंज ऊपर शिफ्ट होगा या सिर्फ आधा ही फ्रिंज ऊपर शिफ्ट होगा। तो ये जो शिफ्टिंग होगी ये कितने फ्रिंज की होगी ये डिपेंड करेगा कि जो पाथ डिफरेंस क्रिएट हुआ है ये वेवलेंथ का कितना टाइम्स है। मतलब अगर जो पाथ डिफरेंस क्रिएट हुआ है वो वेवलेंथ का डबल है तो ये दो फ्रिंज ऊपर शिफ्ट होगा। अगर ये वेवलेंथ के बराबर ही पाथ डिफरेंस क्रिएट हुआ है तो ये शिफ्टिंग सिर्फ एक फ्रिंज होगी। अगर वेवलेंथ का three times path difference create हुआ है तो ये थ्री फ्रिंज ऊपर शिफ्ट होगा। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि number of fringes displaced will be equal to path difference created path difference created divided by lambda. मतलब अगर पाथ डिफरेंस वेवलेंथ के बराबर ही है तो एक फ्रिंज शिफ्ट होगा, अगर पाथ डिफरेंस वेवलेंथ का डबल है तो ये दो फ्रिंज शिफ्ट होगा। लेकिन अगर पाथ डिफरेंस वेवलेंथ का सिर्फ आधा है, मान लेते हैं अगर वेवलेंथ फोर सेंटीमीटर की है और जो पाथ डिफरेंस क्रिएट हुआ है ये सिर्फ दो सेंटीमीटर का है, तो ये एक पूरा फ्रिंज ना शिफ्ट होके सिर्फ आधा फ्रिंज शिफ्ट होगा। तो इस केस में जैसे हमें पता था कि जो पाथ डिफरेंस क्रिएट हुआ है वो है mu minus one into T, तो इस केस में number of fringes displaced will be equal to path difference जो कि mu minus one into T है डिवाइडेड बाय लैम्डा। तो ये फॉर्मूला हो जाएगा नंबर ऑफ फ्रिंजेस डिस्प्लेस्ड का। तो यहाँ पर हमने देखा था कि नंबर ऑफ फ्रिंजेस डिस्प्लेस्ड हो जाएगा mu minus one into T divided by lambda. अब अगर इसी को हमें नंबर ऑफ फ्रिंज में ना बताकर हमें ये एग्जैक्टली बताना है कि कितना सेंटीमीटर या कितना डिस्टेंस ये शिफ्ट हुआ, तो इसके लिए हमें सिर्फ करना इतना है, इसको बस फ्रिंज विड्थ से मल्टीप्लाई कर देना है, क्योंकि एक फ्रिंज की विड्थ उतनी है। अब अगर जितने नंबर ऑफ फ्रिंजेस हैं उससे ही मल्टीप्लाई कर देंगे फ्रिंज विड्थ को, तो हमें टोटल कितना डिस्टेंस ये शिफ्ट हुआ वो मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमें सिर्फ करना ये है कि इसमें फ्रिंज विड्थ को मल्टीप्लाई कर देना है और ये बन जाएगा लेंथ ऑफ डिस्प्लेसमेंट। क्योंकि अगर शिफ्टिंग एक फ्रिंज की है और एक फ्रिंज की विड्थ है टू सेंटीमीटर तो टोटल शिफ्टिंग भी टू सेंटीमीटर की होगी। लेकिन अगर शिफ्टिंग है दो फ्रिंजेस की और एक की विड्थ है टू सेंटीमीटर तो एक्चुअली शिफ्टिंग दो फ्रिंजेस की हुई है, तो टू इंटू टू मतलब फोर सेंटीमीटर। तो एक फ्रिंज की width into number of fringes, ये हो जाएगा टोटल शिफ्टिंग। अब पहले तो हमने एक लाइट रे के पाथ में स्लैब रखा था तो यहाँ पर उसका पाथ डिफरेंस जीरो नहीं आया था, लेकिन अब अगर हम दोनों लाइट रे के पाथ में सेम स्लैब रख देंगे तो यहाँ पर पाथ डिफरेंस वापस से जीरो हो जाएगा, क्योंकि जो चेंज हमने यहाँ किया वही चेंज हमने यहाँ किया, तो जब चेंज भी बराबर हुआ तो उनका डिफरेंस भी फिर जीरो हो जाएगा, तो पाथ डिफरेंस यहाँ पे फिर जीरो होगा और हमें कोई चेंज नहीं मिलेगा, कोई भी शिफ्टिंग नहीं मिलेगी, हम कैलकुलेशन से भी बच जाएंगे। लेकिन अगर हमने यहाँ पर जो स्लैब्स रखे हैं वो एक जैसे नहीं है, मतलब एक का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है और एक का म्यू टू है, तो यहाँ पर दोनों में चेंज होगा लेकिन दोनों का चेंज बराबर नहीं होगा, इसलिए यहाँ पर भी हमें कुछ पाथ डिफरेंस मिलेगा। तो यहाँ पर कितना पाथ डिफरेंस मिलेगा ये पता करने के लिए ये ज़रूरी है कि इनमें डिफरेंस कितना है। अगर ये दोनों सेम है, म्यू वन और म्यू टू सेम है, तो mu one minus mu two zero हो जाएगा और हमें कुछ डिफरेंस नहीं मिलेगा यहाँ पर। तो अगर हमें डिफरेंस कैलकुलेट करना है तो हमें इनका डिफरेंस पता होना चाहिए, मतलब mu one minus mu two और मल्टीप्लाई बाय इसकी थिकनेस। और हम यहाँ पर ये मानेंगे कि इनकी दोनों की थिकनेस भी सेम है, तो mu one minus mu two into T, ये नया पाथ डिफरेंस हो जाएगा।
जैसा पहले के केसेस में होता था जब हम सिर्फ एक स्लैब रखते थे म्यू माइनस वन होता था, यहाँ पर mu one minus mu two हो जाएगा और टी हो जाएगा, ये नया पाथ डिफरेंस हो जाएगा। अब सारी कैलकुलेशन हम नंबर ऑफ फ्रिंजेस डिस्प्लेस्ड या लेंथ ऑफ फ्रिंजेस डिस्प्लेस्ड, ये सारी चीज़ हम mu one minus mu two T से कैलकुलेट कर सकते हैं। बस हर जगह जहाँ पर हम वन यूज़ कर रहे थे हम वहाँ पर म्यू टू यूज़ करेंगे। मतलब पहले हम म्यू माइनस वन यूज़ कर रहे थे, अब हम mu one minus mu two use करेंगे। तो अब हम आते हैं अपने आखिरी टॉपिक पे जो है diffraction. तो diffraction क्या है? तो जैसा कि हमने पहले सुना होगा कि लाइट रे सीधी लाइन में ट्रैवल करती है, लेकिन अगर लाइट रे सीधी लाइन में ट्रैवल ना करके कहीं मुड़ जाती है तो उसी को हम diffraction बोलते हैं। अब ये diffraction हर जगह नहीं होता, इसके लिए कुछ स्पेसिफिक कंडीशन होना ज़रूरी है। अब हम diffraction का एक एग्जांपल देखते हैं कि diffraction एक्चुअली में कैसा दिखता है। मान लेते हैं यहाँ एक लाइट सोर्स है, इससे कुछ लाइट रेज निकलती हैं। अब इसके सामने अगर हम एक कोई चीज़ रख देते हैं जो कि बहुत शार्प है, तो लाइट रे को नॉर्मल कंडीशन में इसको क्रॉस नहीं करना चाहिए। यहाँ पे लड़के लाइट रे यहीं पर रुक जानी चाहिए और बगल वाली लाइट रे इधर जानी चाहिए। तो साथ में हमें यहाँ पर कोई लाइट रे नहीं मिलनी चाहिए क्योंकि इसके आगे ये स्क्रीन है। लेकिन diffraction के केस में क्या होता है कि लाइट रे जो यहाँ इसके एजेस पे है ये बेंड हो जाती है और हमें यहाँ भी लाइट रे मिलती है क्योंकि ऊपर की बेंड होके लाइट रे इस यहाँ पर आ जाती है। तो इसी को हम diffraction बोलते हैं। तो अब हम एक दूसरा कंडीशन देखते हैं जहाँ पर ये लाइट सोर्स एक बॉक्स में बंद है और इसमें सिर्फ एक छेद है। अब यहाँ से लाइट रे जब चलती है तो लाइट रे को बाहर निकलने का सिर्फ एक ही रास्ता है ये, तो हमें लाइट रे एक सीधी पॉइंट पे यहाँ पर मिलनी चाहिए। पर इस एज पे क्या होता है कि लाइट रे फिर से बेंड होती है और वो वहां जाती है जहां उसे नहीं जाना चाहिए। तो इसे भी हम diffraction ही बोलेंगे। और diffraction होता है सिर्फ एजेस पे, जैसे कि यहाँ, यहाँ और यहाँ, यहाँ। तो diffraction के होने के लिए एजेस का बहुत शार्प होना ज़रूरी है। अब हम देखते हैं कि एजेस के शार्प होने का क्या मतलब है। इसका मतलब यह है कि जो लाइट रे हम यूज़ कर रहे हैं उसकी वेवलेंथ और सामने जो चीज़ रख रहे हैं उसकी लेंथ दोनों अप्रॉक्सीमेटली बराबर होनी चाहिए। मतलब अगर एक लाइट रे का वेवलेंथ इतना है और उसके सामने हम इतनी बड़ी कोई चीज़ रख दें तो लाइट रे यहाँ से चलते हुए डिफ्रैक्ट होके आगे निकल सकती है। लेकिन अगर लाइट का वेवलेंथ सिर्फ इतना है और उसके सामने हम बहुत बड़ी चीज़ रख दें तो लाइट रे फिर डिफ्रैक्ट नहीं हो पाएगी और यहीं पर रुक जाएगी। तो यहाँ पर diffraction इसलिए हो रहा था क्योंकि इनके जो एजेस हैं, मतलब इनके जो कॉर्नर्स हैं, ये बहुत शार्प है, मतलब ये बहुत ही कम लेंथ है इनकी, और इनकी लेंथ इतनी कम है कि इसको हम लाइट की वेवलेंथ से कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसीलिए हमें diffraction मिल रहा था।
तो अब हम देख रहे हैं कि हमने यहाँ पर लाइट रे को तो बहुत बड़ा बनाया और इसका वेवलेंथ भी हमने करीब इतना बड़ा बनाया, पर रियलिटी में लाइट का वेवलेंथ इतना नहीं होता। लाइट का वेवलेंथ होता है around four hundred to seven hundred nanometer, जो बहुत ही कम लेंथ है। और diffraction पाने के लिए हमें इतने ही कम लेंथ का ऑब्स्टिकल यूज करना पड़ेगा लाइट रे के पाथ में, तभी हमें diffraction मिलेगा। इसीलिए लाइट रे जिसका वेवलेंथ बहुत कम होता है उसके सामने अगर कोई वॉल आ जाती है तो लाइट रे उसको क्रॉस नहीं कर पाती। लेकिन एक रेडियो वेव जिसका वेवलेंथ मीटर्स और किलोमीटर्स में होता है वो उसको डिफ्रैक्ट करके क्रॉस कर सकता है। मतलब एक वॉल एक रेडियो वेव को नहीं रोक सकती क्योंकि उसका वेवलेंथ बहुत ज़्यादा होता है। तो जैसा कि हम पहले Interference का पैटर्न पाने के लिए दो स्लिट्स यूज़ करते थे और दोनों लाइट सोर्स की तरह बिहेव करती थी, diffraction के केस में यहाँ पर हम एक ही स्लिट यूज़ करेंगे। अब ये एक स्लिट है और यहाँ पर पीछे से लाइट सोर्स से लाइट पास हो रही है। तो जब लाइट यहाँ पे पास होगी तो हमें पता है कि ये दोनों एजेस पे डिफ्रैक्ट होगी कुछ ऐसे। तो अब diffraction की वजह से ये दोनों पॉइंट्स एक लाइट सोर्स की तरह बिहेव करेंगे, जैसे Interference के एक्सपेरिमेंट में स्लिट्स लाइट सोर्स की तरह बिहेव कर रही थी, उसी तरह ये भी लाइट सोर्स की तरह बिहेव करेगा। Interference में क्या होता था कि हमें बराबर बराबर फ्रिंज विड्थ के फ्रिंजेस मिलते थे और उनका मतलब एक ब्राइट फ्रिंज के बाद सेम डिस्टेंस के बाद अगली ब्राइट फ्रिंज आती थी और उसके बाद सेम डिस्टेंस के बाद ही अगली ब्राइट फ्रिंज आती थी। लेकिन diffraction में ऐसा नहीं है। Diffraction में हर जैसे जैसे हम दूर जाते हैं वैसे वैसे फ्रिंज विड्थ कम होती जाती है। मतलब जो सेंटर में हमें जो ब्राइट फ्रिंज मिलेगी वो सबसे चौड़ी होगी, उसके बाद डार्क वाली उससे थोड़ी कम, फिर उससे थोड़ी कम, उससे थोड़ी कम, ऐसे ऐसे अल्टरनेट करते हुए पहले ब्राइट फिर डार्क फिर ब्राइट फिर डार्क मिलेगा। लेकिन जैसे जैसे हम दूर जाते जाएंगे वैसे वैसे इसका थिकनेस कम होता जाएगा, मतलब इसकी जो फ्रिंज विड्थ है वो कम होती जाएगी। और इसमें जो डार्क फ्रिंजेस हैं वो परफेक्टली डार्क नहीं होंगे, वो रिलेटिवली डार्क होंगे, मतलब इनका जो डार्कनेस होगा वो थोड़ा कम होगा। अब यहाँ पर याद रखने वाली एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है जो Interference से बिल्कुल अलग है, वो ये कि Interference पैटर्न में जहाँ पर हमको ब्राइट फ्रिंज मिल रही थी वहाँ पर पाथ डिफरेंस या तो बिल्कुल नहीं था, मतलब जीरो था, या फिर लैम्डा था, या टू लैम्डा था, या फिर इसी तरह लैम्डा के मल्टीपल्स में था। और जहाँ पर डार्क फ्रिंज मिल रही थी वहाँ पे पाथ डिफरेंस था पॉइंट फाइव लैम्डा या वन पॉइंट फाइव लैम्डा या टू पॉइंट फाइव लैम्डा। तो अब diffraction के केस में इसका बिल्कुल ऑपोजिट होता है। जहां पर हमें ब्राइट फ्रिंज मिलती है diffraction के केस में वहां पर फेज डिफरेंस होता है वन पॉइंट फाइव लैम्डा या टू पॉइंट फाइव लैम्डा या थ्री पॉइंट फाइव लैम्डा। और जहां पर हमें डार्क फ्रिंज मिलती है वहां पर फेज डिफरेंस होता है lambda, two lambda, three lambda या फोर लैम्डा। इसी तरह ये कंटिन्यू होता है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है याद रखने वाली। तो अब diffraction के बाद जो हमें ये फ्रिंजेस मिली हैं इनके कुछ नाम होते हैं। सेंटर में जो सबसे ब्राइट फ्रिंज होती है और जो सबसे वाइड होती है उसका नाम होता है सेंट्रल मैक्सिमा। उसके बाद अगला जो दो डार्क होता है उसका नाम होता है मिनिमा।
उसके बाद फिर मैक्सिमा और फिर मैक्सिमा नीचे भी। इसी तरह मैक्सिमा मिनिमा मैक्सिमा मिनिमा चलता होता है और जो सेंटर में जो सबसे वाइडेस्ट ब्राइट फ्रिंज होती है उसको हम सेंट्रल मैक्सिमा बोलते हैं। तो अब हम यहाँ पर पाथ डिफरेंस भी लिख सकते हैं और जैसा कि हमको पता है कि इस केस में Interference का बिल्कुल ऑपोजिट होता है, मतलब ब्राइट फ्रिंज में पाथ डिफरेंस होगा वन पॉइंट फाइव लैम्डा और यहाँ पर अगले ब्राइट में होगा फिर टू पॉइंट फाइव लैम्डा, फिर यहाँ पर होगा थ्री पॉइंट फाइव लैम्डा। इसी तरह हम दोनों डायरेक्शन में लिख सकते हैं, ऊपर भी यहाँ पर टू पॉइंट फाइव लैम्डा होगा अगले ब्राइट फ्रिंज में, यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव लैम्डा होगा और जहाँ पर डार्क फ्रिंज है वहाँ भी Interference का बिल्कुल ऑपोजिट करेंगे तो यहाँ पर होगा लैम्डा, यहाँ पर भी लैम्डा, यहाँ पर टू लैम्डा, यहाँ पर टू लैम्डा। अब जैसे कि Interference के केस में हमने फ्रिंज विड्थ कैलकुलेट की थी, यहाँ पर भी हम फ्रिंज विड्थ कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, यहाँ पर हर फ्रिंज की लेंथ अलग है, मतलब जैसे जैसे हम ऊपर या नीचे जा रहे हैं फ्रिंज विड्थ कम होती जा रही है। तो हम कौन सी फ्रिंज का फ्रिंज विड्थ कैलकुलेट करें? तो इस केस में हम सिर्फ सेंट्रल मैक्सिमा का फ्रिंज विड्थ कैलकुलेट करते हैं। तो उसका फॉर्मूला जो है वो बिल्कुल Interference के फॉर्मूला की तरह है। Interference में फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला था lambda d by small d. अब ये तो था Interference के केस में, जहां पर लैम्डा था जो लाइट रे हम यूज कर रहे हैं उसका वेवलेंथ, और डी था सोर्स और स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस, और डी था दोनों लाइट सोर्स के बीच की डिस्टेंस। तो यहाँ पे भी फॉर्मूला कुछ ऐसा ही है, सिर्फ हमें करना इतना है कि इसको टू से मल्टीप्लाई कर देना है, क्योंकि सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा है, ये समझ के हम इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए। तो यहाँ पर लैम्डा फिर से वेवलेंथ होगा उस लाइट का जो हम यूज़ कर रहे हैं, और डी होगा लाइट सोर्स और स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस। और यहाँ पर डी, क्योंकि हम एक ही लाइट सोर्स यूज़ कर रहे हैं, मतलब एक ही स्लिट है, तो यहाँ पर ये दोनों एजेस लाइट सोर्स की तरह बिहेव कर रहे हैं, मतलब इन दोनों एजेस से diffraction हो रहा है इस बार। तो इन दोनों एजेस के बीच में जो डिस्टेंस होगा हम इस बार उसे यहाँ पर रखेंगे। तो यहाँ पर इस केस में हम इस फॉर्मूला को याद कर सकते हैं, ये diffraction के केस में फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला है। तो इस केस में भी हम एंगुलर फ्रिंज विड्थ पता कर सकते हैं। जिस तरह हम फ्रिंज विड्थ को इस कंप्लीट डी से डिवाइड कर देते थे, इस तरह हम इस पूरे को अगर डी से डिवाइड कर देंगे तो हमें मिलेगा लैम्डा, क्योंकि ये नीचे अगर डिवाइड करने पे डी कट जाएगा तो हो जाएगा lambda by d into two, मतलब टू लैम्डा डी। ये होगा एंगुलर फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला, और ये फिर से इस डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करेगा।
तो अब हमारे सारे टॉपिक्स कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन एंड में मैं आपको सिर्फ एक चीज़ बताना चाहूँगा जो हमको कंफ्यूज कर सकता है, जो है फेज़ और फेज़ डिफरेंस। जब भी हम फेज़ बोलते हैं तो फेज़ एक पर्टिकुलर पॉइंट का एक पर्टिकुलर टाइम पर ही होता है। मतलब जब भी हम फेज़ बोले तो इसका मतलब ये है कि जैसे हमने उस सिचुएशन को पॉज कर दिया, जैसे हम किसी वीडियो को पॉज कर देते हैं, क्योंकि बिना सिचुएशन को पॉज किए हम फेज़ की बात नहीं कर सकते। ये ऐसे ही है कि जैसे कोई बॉलर अगर बॉलिंग कर रहा है और जब उसने बॉल छोड़ दी अपने हाथ से, तो हम अगर बॉल की कोई पोजीशन हमको बतानी है तो हम उसको पॉज या किसी इंस्टेंट पर ही बता सकते हैं, क्योंकि बॉल की पोजीशन हर समय चेंज हो रही है उसके हाथ से निकलने के बाद। इसी तरह फेज भी हर समय चेंज होता रहता है। तो जैसा कि इस केस में हम देखते हैं कि यहाँ पर लाइट रे स्क्रीन पे पड़ रही है और इस समय जहाँ पर हमने इसको पॉज किया है जीरो डिग्री के फेज में लाइट रे स्क्रीन पे टकरा रही है, लेकिन क्योंकि ये लाइट रे चलती रहेगी तो थोड़ी देर बाद जब ये आगे बढ़ेगी तो टू सेवेंटी डिग्री वाला पार्ट यहाँ पर टकराएगा। तो इस तरह यहाँ पर जो इसका फेज है वो कंटिन्यूअसली बदलता रहेगा और ये एक सेकेंड में ट्रिलियंस ऑफ टाइम्स बदलता है, मतलब बहुत बार बदलता है। तो अगर हम बात करें कि यहाँ पर इसका फेज इस वक्त जीरो डिग्री है तो ये सिर्फ इसी वक्त है, अगले ही सेकेंड या अगले सेकेंड से और पहले ही इसका फेज बदल जाएगा। तो यहाँ पर इसका फेज तो बदल रहा है, लेकिन अगर यहाँ पर दो वेव्स हो जाएं तो यहाँ पर अगर इसका फेज जीरो डिग्री है तो इसका भी जीरो डिग्री है, तो इनका फेज डिफरेंस कांस्टेंट रहेगा, क्योंकि जब यहाँ पर जीरो डिग्री था तो यहाँ पर भी जीरो डिग्री था, तो दोनों का डिफरेंस जीरो। जब ये टू सेवेंटी वाला इससे टकराएगा तो उस समय ये टू सेवेंटी वाला भी इसी से टकराएगा, तो two seventy minus two seventy फिर से जीरो। इसलिए फेज डिफरेंस कांस्टेंट रहता है अगर फ्रीक्वेंसी सेम हो, लेकिन फेज बदलता रहता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करें और अगर अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक करें। अगर आपकी कोई क्वेश्चन, सजेशंस या फीडबैक हैं तो उसे कमेंट में लिखें। And you can share this video, press the bell icon and click subscribe. See you.